Hi everyone, welcome back to my channel. So आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकती है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो अभी B.Ed कर रहे हैं या फिर रिसेंटली जिनका B.Ed कंप्लीट हुआ है और वो जॉब ढूंढ रहे हैं, या फिर जिनका सीटेट क्लियर नहीं हुआ किसी कारण इस ईयर। तो उन सब के लिए ये वीडियो एक चिट चैट वीडियो होगी जिसमें हम डिस्कस करेंगे बहुत सारी चीज़ें, जिसमें अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के थ्रू आपके साथ कुछ शेयर करूँगी।
अब आपको ये तो पता है कि B.Ed एक प्रोफेशनल डिग्री है और आपसे ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि आफ्टर टू इयर्स आपके दो गोल पूरे हो जाएं। एक तो आपका सीटेट क्लियर होना चाहिए और दूसरा आपके पास जॉब होनी चाहिए। और अगर आप अपनी एनर्जी इन्वेस्ट कर रहे हो इन टू इयर्स में, तो आप अपनी एनर्जी राइट डायरेक्शन में करो, आपके पास सही गाइडेंस हो जिससे आपकी at the end of two years ये दोनों गोल पूरे हो जाएं। तो किस डायरेक्शन में आपको अपनी एनर्जी इन्वेस्ट करनी चाहिए, ठीक है, तो उसी के बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए स्टार्ट करते हैं।
ओके, तो सबसे पहले जो बच्चे अभी B.Ed कर रहे हैं और या फिर कोई भी टीचिंग कोर्स कर रहे हैं, उनको मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ कि आपको अपने कंटेंट नॉलेज को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, ठीक है। आपको अपने कंटेंट नॉलेज पे काफ़ी ज़्यादा कमांड होनी चाहिए। जो भी आपका पैडागॉजी सब्जेक्ट है उसमें एक सब्जेक्ट पे आपकी कमांड काफ़ी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। कई बार क्या होता है ना कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सिर्फ सीटेट क्लियर करने पर फोकस करते हैं, ठीक है। सीटेट क्लियर करने के लिए या तो वो कोई कोचिंग ले लेंगे या फिर कोई वीडियोस देख लेंगे और उनका सीटेट भी क्लियर हो जाता है। बट ये एक मिसकंसेप्शन है। कई बार क्या होता है ना कि आपका सीटेट भी क्लियर हो जाता है, बट जब आप B.Ed जब आप जॉब इंटरव्यूज़ के लिए जाते हो तो फिर वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। क्योंकि क्या होता है कि जब आप जॉब इंटरव्यू के लिए देख देख जाते हो ना, तो वो आपका सबसे पहले तो कंटेंट नॉलेज चेक करेंगे, आपका फर्स्ट रिटन टेस्ट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका फेस टू फेस इंटरव्यू होता है। अगर आपका कंटेंट नॉलेज स्ट्रॉन्ग है, आप ट्यूशन्स लेते हो या किसी भी रीज़न से आपका कंटेंट नॉलेज है वो स्ट्रॉन्ग है, आप ट्यूशन्स लेते हो, कोचिंग क्लासेस लेते हो, व्हाटएवर, तो उससे आपका कंटेंट नॉलेज स्ट्रॉन्ग है, वो स्टेप आपने फर्स्ट स्टेप क्लियर कर लिया। फिर आपका होता है फेस टू फेस राउंड। फिर वहाँ पर वो अपनी आपकी ना पर्सनैलिटी चेक करते हैं आपकी एज अ टीचर, कि आप क्लास में बच्चों को किस तरह से हैंडल कर पाओगे, बच्चों की साइकोलॉजी के बारे में पूछते हैं, तो फिर वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर किसी ने अपने काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स डाले हैं जब वो B.Ed कर रहा होता है और उसमें उसने अपने एफर्ट्स डाले हैं, चीज़ों को अच्छे से समझा है, हर चीज़ को ऑब्जर्व किया है, बच्चों की नज़रिए से चीज़ों को देखने की कोशिश करी है, सब्जेक्ट को रियल टीचिंग के साथ रिलेट करके देखा है, तो वहाँ पर फिर आपको काफ़ी ज़्यादा उस चीज़ में हेल्प मिलेगी, ठीक है। क्योंकि आप जब इंटरव्यू, क्योंकि आपका गोल सिर्फ सीटेट को क्लियर करना नहीं है, आपका गोल है सीटेट क्लियर करना, साथ में जॉब में भी एम्प्लॉयड होना, ठीक है। तो आपको इन चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। और शुरू से ही शुरू से ही अगर जिनका कंटेंट नॉलेज स्ट्रॉन्ग नहीं है वो अपने कंटेंट सब्जेक्ट को चूज़ करो, ठीक है, कोई भी सब्जेक्ट चूज़ करो और उस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करो। आप क्लासेस लो, ट्यूशन्स लो, ठीक है, क्योंकि पढ़ा के आपको ज़्यादा चीज़ें समझ में आती हैं। तो जब आप दूसरों को पढ़ाते हो तो आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर होते हैं। तो एक तो अपने कंटेंट नॉलेज पे फोकस करो और दूसरा अपनी रेगुलर क्लासेस लो, उसमें पूरे एफर्ट्स डालो, सारे सब्जेक्ट्स पे ध्यान दो। और जो मेन सब्जेक्ट होता है वो आपका फर्स्ट सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट है childhood and growing up, that is very much important subject. वो आपका एक बेस क्रिएट करता है, not only for C T E T but बल्कि आपकी जो पर्सनालिटी है ना एज अ टीचर, उसको भी इन्हेंस करता है वो सब्जेक्ट। अगर आप उसको एक्चुअल में आप उसको समझ के पढ़ते हो, अपनी रियल लाइफ से उसको रिलेट करते हो। इसके अलावा फ़िलासफ़ी ऑफ एजुकेशन है, लर्निंग एंड टीचिंग है, ये तीन सब्जेक्ट तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन पे आपको फोकस करना है और आपको फोकस करना है अपने कंटेंट नॉलेज पे। अगर इन दो चीज़ों पे आप फोकस करते हो तो आपकी सारी चीज़ें क्लियर होती हैं।
नेक्स्ट, जो लोग अभी B.Ed कर चुके हैं और जो जो डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उनको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको जो फोकस करना है वो फोकस करना है कि हम कई बार क्या होता है हमारा हम जो अपना टारगेट है ना वो काफ़ी ज़्यादा हाई रखते हैं, ठीक है, in terms of salary, okay. और कई बार क्या होता है कि हमारा जो नॉलेज है और जो सैलरी एक्सपेक्टेशन है उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। तो कई बार हमें चीज़ों को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपको आपको फोकस करना है कि आप लर्न करें चीज़ों को, ठीक है, क्योंकि teaching is all about learning. Teaching एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आप, मतलब आपको रोज़ कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और आप एक मतलब एक लिविंग एक लिविंग बीइंग से आप डील करने वाले हैं डेली, और आपको उस तरफ से भी बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है। जब अभी मैं टीचिंग कर रही हूँ, वहाँ पे बच्चे ऐसे ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं जो कि कई बार मुझे भी नहीं पता होता, मतलब they know very much, they have vast knowledge, और उनकी जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है, उनकी जो मोरल वैल्यूज़ है वो काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, तो आपको सीखने को मिलता है। तो अगर आपको कोई जॉब ऑफ़र हो रही है और वो आपको अंडर पे कर रही है फॉर एग्जांपल, ठीक है, और और आप उसको स्किप करके देखो, क्योंकि जो B.Ed है, आपने अगर B.Ed कोच कोर्स कर लिया है तो आपका जो गोल है वो यही था कि आपको टीचिंग जॉब में, या तो फिर आप कोई और ऑप्शन आपको चूज़ कर रहे हो आप, लेकिन अगर आपने ये कोर्स चूज़ किया है तो इसका मतलब आपका गोल यही है कि आप एज अ टीचर कहीं ना कहीं एम्प्लॉयड हो जाए। तो आपका फोकस अभी सैलरी जो, जो है पे पे नहीं होना चाहिए, आपका फोकस होना चाहिए लर्निंग पे, ओके। क्योंकि जब आप लर्निंग थ्योरी, आपने तो लर्निंग थ्योरीज पढ़ी हुई है, है ना, लर्निंग थ्योरी के अकॉर्डिंग एक जो पैराडाइम होता है, लर्निंग पैराडाइम, उसके अकॉर्डिंग आपने देखा होगा कि नाइन्टी परसेंट जो हमारी लर्निंग होती है ना वो सबसे ज़्यादा मैक्सिमम लर्निंग होती है to teach by teaching others. You won't believe कि आ, मैं मेरी जो ज्वाइनिंग हुई थी एक स्कूल में, मैं अभी as a T G T science वहाँ पे जॉब कर रही हूँ और I am also getting under paid.
let me be honest. और वहाँ पे मैं जॉब कर रही हूँ, तो स्टार्टिंग में मुझे भी लग रहा था that I am getting underpaid, but I think about it, और मैंने I thought about that, और फिर मैंने काफ़ी सोचने के बाद उसको ज्वाइन किया। और after six month after six month नहीं, आफ्टर थ्री और फोर मंथ मेरा सीटेट का एग्ज़ाम हुआ, मेरा फर्स्ट अटैम्प्ट था। मेरी जो B.Ed हुई थी वो हुई थी टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में हो गई थी। टू थाउजेंड नाइनटीन का मेरा बैच था, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में मेरी B.Ed हुई थी। और you as you all all know that उस समय पे कोविड काफ़ी ज़्यादा था। टू थाउजेंड नाइनटीन का फर्स्ट सेमेस्टर हमारा काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया था, जिसकी वजह से एक बेस तो मेरा प्रिपेयर हो गया था, लेकिन उसके बाद हमारी ऑनलाइन क्लासेस हुई थी जो कि काफ़ी उस तरीके से नहीं हो पाई जो कि ऑफलाइन तरीके से हो पाती, बट फिर भी ठीक था। ओके, तो अब मेरा जो सीटेट का एग्ज़ाम था जो कि अभी हुआ है जनवरी two thousand twenty two twenty one जनवरी के आसपास था वो एग्ज़ाम। हाँ, तो फिर उसमें मुझे उसका काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिला। अगर मैंने वो जॉब नहीं ज्वाइन करी होती तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते साइंस के जो कि मैं नहीं कर पाती। Let me be on very honest with you. मतलब पढ़ाते पढ़ाते मेरी इस मुझे इतनी सारी चीज़ें मतलब पता लगी हैं बोथ साइड। जब मैं पढ़ा रही होती हूँ सामने से भी ऐसे ऐसे मतलब बच्चों के इस तरीके से क्वेश्चंस और आंसर्स होते हैं कि I am very very shocked, I literally become very shocked कि मतलब ये बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट, मुझे हर दिन कुछ नया पता चलता है। तो अगर कई बार ऐसा होता है मैं डिसअपॉइंट भी होती हूँ कि हाँ आ, मतलब एक्सपेक्टेशन से बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे सिनारियोज होते हैं जो कि अफेक्ट करते हैं। Science is a very vast subject, मेरा सब्जेक्ट जो है साइंस है, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हमें सीखनी होती हैं। बट मेरा जो फोकस है और आपका भी जो फोकस होना चाहिए वो लर्निंग पे ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर आप कोई जॉब ढूंढ रहे हैं तो और आप आपकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई है, एक्सपेक्टेशंस मतलब आप रखो, अपना गोल रखो, बट उस गोल तक पहुंचने के लिए आपको कुछ ना कुछ पाथ तो लेना ही पड़ेगा ना। तो फिर उस पाथ को आपको, अगर आपको यहाँ से स्टार्ट करना पड़ पड़ रहा है that is okay, क्योंकि अगर आप उसमें कुछ सीख रहे हो, आप सीख के आगे बढ़ रहे हो, तो that is very much important rather than seeing just literally sitting there and just looking at and dreaming about that. That is not the way. Okay, बस मुझे आपको यही कहना था।
मेरी जो साइंस पेडागॉजी वीडियो की वीडियोस हैं उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है आप लोगों ने और उसके लिए मैं बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ। Thank you so much. और एक चीज़, मैंने पिछली जो वीडियो बनाई थी वो मैंने बनाई थी जब मेरे हंड्रेड सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके थे। आज मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी ये चीज़ शेयर करनी चाहिए कि मेरे थाउजेंड सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं और मेरा फोर थाउजेंड जो
फोर थाउजेंड आवर्स का जो वॉच टाइम है वो भी कंप्लीट हो चुका है। So I am very very much grateful for that. मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया है और वो सब आपकी वजह से हुआ है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं बट ये आपको एक मोटिवेशन देती है, इसको आप नहीं नेगलेक्ट कर सकते। ये ऑफकोर्स मोटिवेशन देती है और ये चीज़ें आपको ये बताती है कि आपको इस फील्ड में और काम करना चाहिए। सो गाइज़, आज की वीडियो में बस इतना ही। और अगर इस वीडियो से आप थोड़ा भी रेजोनेट कर पाए हो, आपकी हेल्प हुई है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको इनकी इस वीडियो की ज़रूरत है, जिस जिस जिनको इस वीडियो से हेल्प मिल सकती है, तो उनके साथ आप शेयर करें। और कमेंट ज़रूर करें कि मतलब कोई भी चीज़ जो आपको मतलब आप पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी चीज़ में आपको डाउट है तो प्लीज़ उस चीज़ को कमेंट करें, तो मैं आपके साथ ज़रूर इस तरह की वीडियो और शेयर करूँगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.